तो यार जादा सार बच्चों के दिमाग में यही सवाल चल रहा है इस समय कि जेए मेंस 2023 के अंदर अभी हमारे पस 50-60 दिन बचे हुए है तो उसके अंदर क्या अभी भी जेए की कुछ पॉसिबिलिटी है तो कल या परसो में मेरे खाल से जेए मेंस का रिजल्ट आया था और रिजल्ट आने के बाद क्या हो है यह बहुत सारे बच्चे जिनका परसेंटाइल 90 से नीचे आया है अब उनके अंदर एक डाउट पैदा हो गया है जो बोट्स वाले है वो तो कोशिश कर रहे हैं बोट्स की त्यारी कर लेंगा या या दो महीने में क्या यही हो सकता है तो सबसे पहले आपको बढ़ा दूं कि अगर आप एक ऐसे बच्चे हो जिनका परसेंटाइल 90 से नीचे है या फिर आप एक ऐसे बच्चे हो जिनको या स्पून फीडिंग कराई जाती है यानि अगर आपको मैं बोल दूं कि यह चीज़ अब किताब से बढ़नों अब नहीं जाना इसमें ठीक है इसमें आप पर इंडिया के टॉप टीचर्स आपको मिल रहे होंगे राइट जैसे नम्मो कॉल सर हो गया या जैन नगाडव सो गया एसे टीचर्स आपको मिल रहे होंगे टॉप टीचर्स और थ्री थाउजन फैंडिट सम्झिंग का है बहुत लोँं में है तो यार आप अनु जरूरी कर सकते हैं दो मिनिक कर देगा आपको फिर इसके बाद को सोचना ही नहीं है इसके बाद आपको खुछ भी सोचना है कहाँ दख और बच कर सकते हो free उ यहां से चीज कर सकते हो यहां से भी आप कर सकते हो दोनी आपको बता दिये और इसी के साथ मैंने आपको यह भी बता दिया कि हम लोग का जो पहला स्टेप होता है हम लोग का जो पहला स्टेप है मैं बार बार बोल रहा हूं और मैं हर बार हर वीडियो के शुरुआत में यह बोलता हो दो चीज़े के वहला आपकी प्रपरिशन वदल सकता है पहला कि आप एक्शन ले रहे हो बिना एक्शन लिए कुछ भी नहीं होने वाला है दूसरी चीज की 100% responsibility आप ले रहे हो यह दोने चीज़ आपकी प्रपरिशन वदल सकती है वाकि कोई और व्यक्ति आपकी प्रपरिशन कोई और व्यक्ति कोई और जिसको बोलते है कॉर्स कुछ नहीं प्रपरिशन तो पहला स्टेप यह है जो क्या आक्शन इबिल स्टेप है मैं आपको ब पास नहीं है आप अपना दिमाग चला रहे हो कि यार मैं बुक से कर लूँगा या मैं यहां से कर लूँगा वहां से कर लूँगा और आपका परसेंटाइल 90 नीचे माई फ्रेंड 90 से नीचे रह जाएगा कुछ भी कर लो क्योंकि तुमारे पास भी स्ट्रक्चर ही नहीं ह सबसे पास यहां आपको यह चीज कर लेनी खांप दूसरी चीज दूसरी चीजाएफ कि और फि давай लो प्रिपर से कि मान्लो एक एक ऐसा हो सकता हैसा जहां पर सुमारा सब कुछ है यहनि 80% आपका वो portion आपका वीक है ठीक है मैं कहा रहा हूँ और जिस मानलो में maths हो गया किसी बच्चे का 80% maths वीक है और किसी बच्चे का मानलो मैं कहा रहा हूँ कि 80% को subject नहीं मानलो 20-30% ही वीक है ठीक है वागी मेरे को आता है और इसका सबसे बड़ी मेजर यह था कि आपका जो जेई मेंस के अंदर इस subject में परसेंटाइल आया है वो 95% से उपर आया है subject परसेंटाइल ठीक है तो इसका मदब यह कि यह जो केस है मैं इसमें आपको strictly बोलूँगा कि आपको एक course को आख बंद करके follow करना है ठीक है आख बंद करके आपको पो फॉलो कर लेना है ठीक है कुछ भी आपको दिमाग अपना चलाना नहीं है आख बंद करकर लेना है वैसे मैं आ अल्लेडि बकिट वन बकिट टू ब आपका week है तो उसके लिए आप कोई एक structured course कोई prefer करो ठीक है और अगर YouTube पे one shots देख रहे हो तो eight hours के one shot ये long one shots पिर पर गणा है और इस subject में सबसे पहले आप bucket one, bucket two, bucket three को complete करने के कोशिश करो आप bucket one, bucket two, bucket three क्या है तो मेरे चानल पर जाना मेरे संकल जोरी चानल पर जब जब two के अंदर ठीक है और 20-30% आपके अगर चीज़े वीक है तो समझना आपको क्या करना है तो बीस से तीस परसंट चीज़ ऐसी हो सकती है जो शायद आभी आपके पास दो महिने है ठीक है तो इसको आप अराम से एकर one shot से या सफलता बैस से भी कर रहे हो ना और सफलता बैस स की प्रेक्टिस कर ले ना से मैं कह रहा हूं वह स्ट्रोंग है तो कल मैं एक गन्ता दो गंता निकाल लोगा जहां पर मुझे अलेक्ट्र से टेरा से लेके तो ऐसे आप कर सकते हो दूसरी चीज तीसरी चीज तीसरी चीज मटीरियल क्या करना वहां युद्ध में जाओगे तो वहां पर तो मटीरियल आपको मिली जाता है डी पीपी बखेर लेकिन अगर आपको मटीरियल नहीं मिल रहा है तो जैसे अगर आप सफलता बैच चला सफलता बैच में टिक है या आपको वहां पर वह 25 बड़िया वाले सवाल आपको करते हैं और उसके पाद आप पकड़ों की टीचर कैसे थियोरी उसमें apply कर रहा है और उसके बाद आप PYQ के लिए जा सकते हो PYQ में बार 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 बोल रहा हो अप्टिमम आपको मैं बता हूँ 175 से लेके 165 से लेके 175 तर कि आ गई ठीक है और अगर दो शिफ्ट हम अटा दी केवल 25 की सेकंड शिफ्ट और एक की दोनों शिफ्ट ठीक है वो अगर हम लोग अटा दे तो मुझे लगता है कि शायद पाकी सभी शिफ्ट में यही नंबर रह है और 25 की सेकंड इंदोनों की शिफ्ट ने 189 से लेके 192 तक चला गया था जो की जो की यह भी ज्यादा थी ठीक है 99 परसेंटाइल के लिए जो की काफी अची बात रही लेकिन अपरेल अटम्ट में इससे 100 परसेंट बी 20 तो 30 मार्क्स बढ़ने वाले है तो अगर आप कम से मिनिममम मैं आपको बता रहा हूँ अगर आप मिनिममम 180 मार्क्स लेके 190 तक नहीं लेके आओगे तो 99 परसेंटाइल बहुत मुश्किल है ठीक है और एक चीज़ और है अगर कोई बच्चा 120 पर है या कोई बच्चा भी 110 पर था उसके लिए यह जाना कोई मुश्किल काम नह आपको 7080 मार्क्स कवर करने का मतलब पता है क्या है अगर आप बोलो कि 20 कुश्चेंस आपको नए करने है छे को सब्जेक्ट में माल लो यह साथ मालो सब्जेक्ट में साभ को मतलब हो गया है कि आको तीन या चार ऐसे चैप्टर उठाने या सब्जेक्ट से जो आपके वी इसके बाद चौती चीज नो मुझे इसमें लगती है वह है टेस्ट तेस्ट आपको देखे चलते रहना है मौक टेस्ट आपने विल्कुल एसे नहीं करना है यहां नहीं दे रहे है या आल्टरनेट वीग पर दे रहे हैं खुछ भी आप एक बार जीएम दे चुके हो तो एक पार तो पोर्स रैप अप हो गया है ठीक है तो इसका मतलब क्या है कि weekly आप दो मौक टेस्ट तो कम से कम आप दे दो उसका analysis भी करते चलो analysis वाला पार्ट बहुत जादा important है क्योंकि यहां से आपको यह मालूँ पड़ेगा कि कौन सा topic आपका किस level पर strong है और आखरी चीज आखरी चीज तो most important चीज आपको एक चीज बताओं कर आप किसी भी तरीके से अगर मालो आपने कोई अपना goal बनाया है कोई aim बनाया है और उसको आप किसी भी तरीके से अपने आपको यह convince कर लेते हो कैसे भी चाया वो कितना भी unrealistic हो बट अगर आप उसे convince कर लेते हो अपने आपको क्यार यह चीज अचीज की जा सकती है तो यार my friend वो चीज अचीज की जा सकती है वो चीज अचीज है और यह मैंसे बोलने के लिए नहीं बोल लोंगे यह बहुत practical बात है अगर आपने अपने दिमाग में यह सोच लिए और आप अपने आपको डेली practical नहीं होना होता है इन चीजों में ऐसे नहीं सोचना होता है अब नहीं आए तो अब भी नहीं आएंगे ठीक है कोई भी स्थिती जो होती है वो आपकी permanent नहीं होती है अगर मानलो आज मैं किसी खराब स्थिती में हूँ तो मैं आज failure हूँ इसका मतलब यह नहीं है कि मैं ज सिसी बदलेगी और कल अगर मेरा परसेंटाइल जादा आया है तो परसेंटाइल किसी और एक्जाम में कम भी आ सकता है सीदे सीदे मैं आपको बता हूँ तो अपने दिमार्ग को एक युनिफॉर्म स्टेट में रखना है हमेशा अपने आपको यह कहें के चलना है कंडिशनली और अनकंडिशनली मुझे मैं 180 मार्गेट है मैं अचीव कर सकता हूं मैं अचीव करूंगा क्योंकि हर साल 40-50,000 बच्चे 150 मार्गेट के अचीव कर रहे हैं और 5000 बच्चे अगर हर साल जा रहे हो न तो वो काम इतना भी मुश्किल नहीं है जितना मुश्किल हम लोग उसको अपने अपने बना के रखे हुए 5000 बच्चे मैं बताओ 5000 बच्चे हर सा क्यांट करें क्यांट के नि हमश्किल है मुश्किल बता है क्या है मुश्किल के बसके अगार आपके पास कोई बात नहीं लेकिन आपके पास regret नहीं रहेगा कि मैंने 100% अपना नहीं दिया तो चार चीज़े मैंने बताएं इसको sum up कर लेते हैं सबसे पहले चीज you must have a structured course दो courses मैंने आपको बता दिये सफलता बैच जो कि आनके आडमी जे ही फिजिक्स चैनल पर चल रहा है दूसरी चीज जो मैंने आपको बताई कि आपको 70% जिसका कोई जो सब्जेक्ट आपका बहुत जारे वीक है उसके लिए structured course फॉलो करना है bucket one, bucket two, bucket three की strategy के साबसे पर आपको मिल जाएगी आपने लेटरेट की जो रोड़ मैं पर उसी में हो, तीसरी चीज आनके होता है material के सौल करना, चौती चीज टेस्ट और मॉक्टेज बहुत ज़रू दियो है, पांची चीज अपने उपर share trust रखना है, क्योंकि तुम ही अपने उपर share trust रख सकते हो, और कोई भी व्यक्ति तुम पर share trust नहीं रख सकता है I hope यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, ऐसी और वीडियो के लिए subscribe कर लो इस चानल को